हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस वीकली वीडियो में जहां पर आपको best stocks for tomorrow या फिर कहें top stocks for tomorrow बताए जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं उन सबको थैंक्स करना चाहूँगा जिनके सपोर्ट से ये चैनल ग्रो कर रहा है और अब इस चैनल के या इस परिवार के 200 मेंबर्स हो गए हैं। As a token of thanks इस बार मैं पाँच नहीं बल्कि सात स्टॉक्स दूंगा इंट्राडे और swing trading के लिए। इन सात में से पांच स्टॉक्स तो बाई के लिए हैं, जिनमें से तीन तो रेगुलर इंट्राडे प्लस स्विंग और दो स्टॉक्स इस बार मार्केट को देखते हुए swing trading to long term के लिए हैं और दो स्टॉक्स सेल करने के लिए या शॉर्ट करने के लिए for intraday and swing trading. पहले बात करते हैं बाई स्टॉक्स के बारे में। इस लिस्ट में हमारा सबसे पहला स्टॉक है Divislab. Divislab में अगर हम देखें तो ये पिछले काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट कर रहा है और अगर हम यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएं और देखें तो हमें पता चलेगा कि पिछले साल भी इसने मार्च 2021 के आसपास इस रेजिस्टेंस को क्रॉस किया था और एक बहुत ही अच्छी अपमूव दी थी और अभी भी ये स्टॉक इस रेजिस्टेंस के ऊपर ही चल रहा है और वहाँ पर धीरे धीरे कंसोलिडेट कर रहा है। अगर आप Divislab के डेली चार्ट को ध्यान से एनालाइज करेंगे तो देखेंगे कि आपके 24 मई को Divislab ने एक हाई बनाया था और उसके आसपास ही ये स्टॉक अभी जाकर रेजिस्टेंस ले रहा है। अगर यहाँ पर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएं तो हम देखेंगे कि Divislab एक छोटे से चैनल के अंदर वहीं पर घूम रहा है और इसको ये रेजिस्टेंस सैंतीस सौ पंद्रह की क्रॉस करनी है। ये रेजिस्टेंस क्रॉस करने के बाद ही एक बहुत अच्छी अपमूव आएगी और आप अच्छे प्रॉफिट बना सकते हैं स्टॉक में। अगर ये स्टॉक मंडे को सैंतीस सौ पंद्रह के ऊपर जाता है और वहाँ पर थोड़ी देर टिकता है तो इस स्टॉक के अंदर बाइंग की जा सकती है और इसमें पहला टारगेट लगभग थर्टी नाइन हंड्रेड और दूसरा टारगेट लगभग चार हज़ार के आसपास आ सकता है। Divislab का स्टॉप लॉस होगा थ्री सिक्स फोर फाइव। तो हमारा दूसरा स्टॉक है Mindtree। Mindtree की अगर हम बात करें तो Mindtree ने भी बहुत अच्छा एक करेक्शन दिया और पिछले काफ़ी दिनों से ये कंसोलिडेट कर रहा है। Mindtree के अंदर भी अगर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएं और इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो इसमें भी हम देखेंगे कि Mindtree में 26 मई को इसने एक डोजी बनाई थी। 26 मई 2022 में जो ये डोजी बनाई थी, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये 30 जून 2021 की एक रेजिस्टेंस थी, उसके ऊपर है। तो यानी इसने 30 जून 2021 की रेजिस्टेंस को अपना सपोर्ट बनाया और उसके बाद से उसके ऊपर ही अभी तक चल रहा है। आरएसआई में भी इसने 40 का सपोर्ट ले रखा है। तो अगर 11 जुलाई यानी मंडे को या उसके बाद Divislab 2950 क्रॉस करता है तो उसके बाद इसके इमीडिएट टारगेट्स इंट्राडे के लिए 3030 और उसके बाद 3175 के भी आ सकते हैं। और अगर कोई इसको मिड टर्म के लिए भी रखना चाहे तो इसके टारगेट लगभग 3400 तक आ सकते हैं। Mindtree का स्टॉप लॉस होगा 2845। हमारा तीसरा स्टॉक है IEX यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। इसमें भी अगर आप देखेंगे तो एक बहुत ही बढ़िया करेक्शन आ चुकी है। हालांकि इसमें उतना कंसोलिडेशन नहीं हुआ जैसा कि Divislab और Mindtree में हुआ था, बट अगर इसका फोर्थ और फिफ्थ जुलाई का अगर आप चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट एक ट्वीज़र बॉटम जैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है।
और इसमें भी आपको सेम पैटर्न मिलेगा जो Divislab और Mindtree में था, यानी कि जो जून जुलाई के अंदर इनका रेजिस्टेंस बना था वही अब इसका लगभग सपोर्ट बन रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रेजिस्टेंस इनका जुलाई के अंदर जो बना था 2021 में, उसी का सपोर्ट इसने इस साल जुलाई के अंदर लिया और अभी उसके ऊपर ही चल रहा है। और आरएसआई को भी अगर आप देखेंगे तो 40 को ये क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। तो अगर Divislab अपना फ्राइडे का हाई क्रॉस करता है, यानी कि ये 165 के ऊपर जाता है, तो इसमें अच्छे टारगेट आ सकते हैं, जहाँ पर आपका फर्स्ट टारगेट लगभग 175 के आसपास होगा और सेकंड टारगेट लगभग 200 के आसपास होगा। और IEX में आपका स्टॉप लॉस होगा 160। हमारे चौथे और पाँचवें स्टॉक्स पर जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। तो हमारा चौथा स्टॉक है Wipro. Wipro को आप Swing Trading और long term इन्वेस्टमेंट के लिए भी ले सकते हैं। इसमें भी आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छा एक करेक्शन आ चुका है लगभग 50 से 55% का। और इसमें जो मैंने ऑलरेडी एक लाइन लगा रखी है और जो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि इसका 400 का एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है और पिछले साल भी इसने इसी सपोर्ट को लेकर एक बहुत ही बढ़िया अपमूव दिया था और अभी भी ये पिछले काफ़ी दिनों से इस सपोर्ट के आसपास ही कंसोलिडेट कर रहा है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि 430 के ऊपर जाने के बाद आप इसमें लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, बट लास्ट टाइम ये लेवल नहीं आया था और ये फिर दोबारा से कोशिश कर रहा है ऑलमोस्ट 425 430 पर जाने की। तो अगर 11 जुलाई यानी कि मंडे को या उसके बाद Wipro 430 क्रॉस करता है और उसके ऊपर टिकता है तो आप इसमें लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और इसमें जो फर्स्ट टारगेट आएगा वो लगभग 450 और सेकंड टारगेट लगभग 475 के आसपास होगा। और अगर आप आरएसआई भी देखें तो आरएसआई के अंदर भी ये बार बार सपोर्ट ले रहा है और 40 क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। तो एक बार ये 430 के आसपास पहुंचा तो आरएसआई भी 40 के अबव ही होगी, तो एक बहुत ही अच्छा मौका होगा इसके अंदर लॉन्ग करने का। इस स्टॉक को long term देने का दूसरा सबसे बड़ा कारण है इसके फंडामेंटल्स। अगर आप इसके फंडामेंटल्स देखेंगे तो स्टॉक की जो पीई है 18.8 काफ़ी कम है और स्टॉक की पीई भी कम है और इंडस्ट्रियल अगर पीयर कंपैरिजन करें तो उसमें भी इसकी ऑलमोस्ट सबसे कम है टेक महिंद्रा के बाद। दूसरा जो इसके अंदर फंडामेंटल चीज़ हम देखते हैं वो है नेट प्रॉफिट। अगर आप देखेंगे year by year net profit इसका इंक्रीज़ हो रहा है। और थर्ड चीज़ earning per share, earning per share की अगर हम बात करें वो भी इसकी काफ़ी कंसिस्टेंटली इंक्रीज़ हो रही है। और last but not the least जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी स्टॉक के लिए वो है उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देखेंगे तो प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट 73% स्टेक है, जो कि ये चीज़ दिखाता है कि प्रमोटर्स का भी इस स्टॉक के अंदर काफ़ी भरोसा है। तो अगर आप Wipro में Swing Trading या long term इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस होगा 400, क्योंकि यही वो एक सपोर्ट जोन है जहां पर ये बार बार सपोर्ट लेकर ऊपर जा रहा है। हमारा पांचवा और आखिरी बाय स्टॉक है IGL यानी इंद्रप्रस्थ गैस। इंद्रप्रस्थ गैस भी अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे लेवल से यानी कि ऑलमोस्ट 600 के लेवल से करेक्ट होकर आया है। और इसमें भी अगर आप ध्यान से देखें और एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएं तो आपको दिखेगा कि इसने एक ट्रिपल बॉटम बना दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने यहाँ पर एक फर्स्ट बॉटम, फिर ये सेकंड बॉटम और ये फिर ये थर्ड बॉटम बनाया है लगभग 335 के आसपास।
और बार बार यहाँ से ये सपोर्ट लेकर ऊपर जा रहा है, बट अभी ये एक चैनल में फंस चुका है। यहाँ पर अगर हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें और एक ट्रेंड लाइन हम यहाँ से ड्रॉ करें तो हम देखेंगे कि अभी इस चैनल में घूम रहा है और इसको ये चैनल की रेजिस्टेंस पार करनी है जो कि लगभग 380 के आसपास है। तो एक बार इसने 380 क्रॉस किया तो आपका फर्स्ट टारगेट लगभग 400 के करीब और सेकंड टारगेट जो है लगभग 425 के करीब आता है। और थोड़ा और long term के लिए आप रखेंगे तो इसका टारगेट लगभग 450 के आसपास आएगा। जो तो swing trading कर रहे हैं उनके लिए स्टॉप लॉस है इसका 365 और जो इसको थोड़ा मीडियम टर्म के लिए रखना चाहते हैं उनके लिए इसका स्टॉप लॉस है 350। अगर इंद्रप्रस्थ गैस के फंडामेंटल्स की बात करें जो कि इसको एक long term के लिए अच्छा कैंडिडेट बनाता है, तो वो देखिए कि इसकी book value to current price बहुत ही कम है, स्टॉक पीई भी इसका कम है। और अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है जहाँ पे रेगुलर डिविडेंड पे आउट है। नेट प्रॉफिट भी आप देखेंगे साल दर साल जो है इंक्रीज़ हो रहा है और ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर भी इसका काफ़ी अच्छे से इंक्रीज़ हो रहा है। और last but not the least, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो प्रमोटर्स का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न था अभी तक अनचेंज्ड है, जितना शुरू में था आज भी उतना ही है। सो Wipro और इंद्रप्रस्थ गैस को आप swing trading या short term to medium term के लिए बाय कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं उन दो स्टॉक्स की जिनको short किया जा सकता है। इनमें सबसे पहला स्टॉक है Eicher Motors. आयशर मोटर में आप देखेंगे कि बहुत ही एक बढ़िया स्ट्रक्चर बना है। अगर हम यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचते हैं इसके टॉप पर, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ऑलमोस्ट एक ये ट्रिपल टॉप बन रहा है। एक टॉप जो लगभग फरवरी 2021 में बना था, उसके बाद सितंबर 2021 में बना और अभी इसने लगभग उस टॉप के आसपास से रेजिस्टेंस ली है। 7 जुलाई को इसने एक डोजी बनाई थी और उसके बाद फ्राइडे को यानी 8 जुलाई को इसने एक स्पिनिंग टॉप बनाया है। तो अगर 11 जुलाई यानी मंडे को ये थर्सडे का लो काटता है जो कि 2915 है, तो हम 2850 से लेके 2800 तक के लेवल देख सकते हैं। तो आयशर मोटर को मंडे को short किया जा सकता है अगर वो 2915 से नीचे आता है, और इसका स्टॉप लॉस होगा थर्सडे का हाई जो कि 2960 है। जो सेफ ट्रेडर्स हैं वो थर्सडे की क्लोजिंग को अपना स्टॉप लॉस बना सकते हैं जो कि है 2945। जो दूसरा स्टॉक है जिसे short किया जा सकता है वो Siemens. Siemens के अंदर अगर आप देखेंगे तो दो स्पिनिंग टॉप बन चुके हैं और इसकी आरएसआई भी ऑलमोस्ट 80 के पास है। तो अगर ये स्टॉक मंडे या उसके बाद 2650 से नीचे आता है तो इसे short किया जा सकता है फॉर द टारगेट्स ऑफ 2570। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, या आप किसी स्टॉक पर स्पेशल वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe ताकि मैं मोटिवेट रह सकूं और नए नए वीडियो आपके लिए ला सकूं। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.